वीज़ वीज़ वेल्कम बैक टू मैं चैनल तो गाइस आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लेकर रहा हूं उसको बनाने में सिर्फ और सिर्फ आपको पांच मिनट लगने वाले हैं और मातर पांच मिनट के अंदर याप इस रेसिपी को बना सकते हो और गाइस बहुत ही जब इमली की चैनी बनाने में बहुत जंजट वाला काम भी लगता है क्योंकि इसमें बहुत सारा टाइम लग जाता है तो आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लेकर आऊ ना वो आप फटा फट से बना सकते हो और एकदम वही इमली की चैनी वाला टेस्ट भी आ जाएगा चाट आपके बिल्कुल जबर्दस्त खट्टी मिठी बनेगी और यह चट्नी भी आप फटा फट से बना लोगे बिना जादा टाइम लगाए तो चलो गाइस फटा फट से रेसिपी को शुरू करते हैं और अगर आपको यह वीडियो पसंद आते हैं तो इस वीडियो को लाइक ज अगर आपको सीडले से मिल जा तो आप वह भी उसकर सकते हो लेकिन यह बीज वाले हर जगा मिल जाती है तो मुझे भी मिल गया था तो मैंने यह डाला उसके बाद हम क्या करेंगे इसको इस तरीके से आपको पानी के साथ अच्छे से मसलना है उंगली की साहिता से आप इसक अच्छे से मसलने के बाद पानी जो है वो अलग हो जाएगा उसको पानी को आपको च्छान लेना किसी च्छनी की साहिता से और यह जो बीज वगे तह देख रहो न आपको इसको डिसकार्ड कर देना यानि की फेक देना यह हमारे काम का नहीं है और एक चीवस जब आप इस चिर्फ एक चुटकी यानि कि एक पिंच हींग और साथ में आपको डालना है एक टेबल स्पून यानि कि एक बड़ा चमच यह क्या है अदरक है हाँ अदरक डालना आपको ठीक है और देखो इसमें वैसे तो अदरक की जगह सौट पाउडर जो होता नियानि कि जिंजर पाउ इमली वाला पानी बनाके रखा था वो डाल देना है और फ्लेम को इस वक्त मेडियुंट रखना है और मेडियुम फ्लेम पर जब इस तरीके से बॉयर आने लगे तब आपको इसमें डालना है। गोडां कि टीन चौथाई कप मैंने यहाँ पे इमली लिया था ता आधा कप मैंने इसमें डाला है गुड अब गुड आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग में कम जाधा कर सकते हो मतलब आपकर आपको जाधा मीठा पसंद है तो आप थोड़ा बढ़ा सकते हो या फिर आप क्या कर सकते हो आधा गुर्ड और आधा चीरी भी आप मिला कर डाल सकते हो ठीक है अब देखो यहाँ पर मैंने इसको मीडियम फ्लेम रखा था और इसको हो गए है पांच मिनट पकते-पकते गुर्ड डालने के बाद जब आप इसमें गुर्ड डाल देते हो तब इसका जो बिली आए या झाल लाड़ा हो जाता है पहले से आपको दिख रहा होगा इसके रंग में अंदर तो अब हम इसमें डालेंगे मसाले और मसाले आपको बहुत जादे नीची है और बस इन सब मसालों को डालके मिला लेना और मिलाने के बाद आप इसको 3-4 मिनट और पकाना या फिर तब तक पकाना जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता मीडियम फ्लेम पे तो अब देखो दिख रहा है आपको एकदम वही इमली की चटनी जैसे आपको थोड़ा थोड़ा लग रहा होगा अब ये क्योंकि गाढ़ा हो गया है पकते पकते और इसकी क्वैंटिटी जो थी यानि वह भी पहले से कम हो चुकी है तो बस अब आपको इसको सिरफ 2 मिनट और पकाना है पर इमली की चटनी बनकर रेड़ी और मैं आपको इसको गरम-गरम में अभी दिखा रहा हूँ इसलिए इतना पतला है और ठंडा होने के बाद आप देख सकते हो इस तरीके का गाढ़ा थोड़ा हो यह हो जाता है तो बस तो तयार है गाइस फटा-फट वाली खटी मीठी इमली की चटनी और जब आप इसको किसी भी अपने चाट पे दाई वल्ले पे डालोगे ना सच में दुगुना हो जाएगा इसका टेस्ट और आपने देख और बनाना तो काईस आपने देखे लिया कितना सिंपल था इसको फटा-फट से बन जाता है कोई जंजट की बात नहीं है जब भी आपको कोई चाट वगेरा बनाने हो दैवल्ले बनाने हो फटा-फट से इस आपको इसमें क्या पसंद नहीं आया और यह भी जरूर बताना की रेसिपी कैसे लगी चैनल को सब्स्राइब जरूर कर दिना तब तक के लें गुडबाई अन हैव नाइस जी